सब्सक्राइब कीजिए Testanddrive.in channel को और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट ऑटोमोबाइल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। John Deere 5310 versus John Deere 5305। रुक जाओ, अगर आप 5305 खरीदने वाले हो तो ये सोच के कि 5310 और 5305 में एक ही इंजन लगा हुआ है तो, तो पहले ये वीडियो पूरा देख लो, कहीं बाद में पछताना ना पड़ जाए। किसान भाइयों, मैं आज आपको इन दोनों की तुलना करके बताने वाला हूँ कि आखिर इन दोनों ही ट्रैक्टरों में अंतर क्या है। काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन रहता है इन दोनों ही ट्रैक्टरों में, क्योंकि ये दोनों ही ट्रैक्टर समान कंपनी और समान एचपी कैटेगरी में आते हैं। तो आज मैं आपको लगभग सभी प्रमुख चीज़ों की तुलना करके बता दूंगा कि क्या अंतर है इन दोनों में। तो बने रहिए आखिर तक इस वीडियो में। और मैं हूं आपका दोस्त Rohit Yadav और मैं आपका स्वागत करता हूं आप, आपके अपने YouTube channel Testanddrive.in पर। और हाँ, मैं इस वीडियो में सिर्फ ये बताने वाला हूं कि कौन से ट्रैक्टर का engine, transmission, clutch, पीटीओ, brake ज़्यादा बेहतर है और क्यों। अगर आप ये जानना चाहते हैं कि दोनों ही ट्रैक्टरों में कौन सा engine, transmission, clutch, पीटीओ, brake दिया है तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। मैंने दोनों ही ट्रैक्टरों पर अलग से वीडियो बनाई हुई है। वैसे तो ये दोनों ही ट्रैक्टर पचपन एचपी कैटेगरी में आते हैं, लेकिन यकीन मानो ये दोनों ही ट्रैक्टरों में कुछ भी एक जैसा नहीं है। सिर्फ इसके कि शोरूम वाले बोल दें कि ये दोनों पचपन एचपी के ट्रैक्टर हैं, बस एक थोड़ा सस्ता है और एक थोड़ा महंगा है, जो पसंद हो ले लो, एक ही काम करेंगे। तो ऐसा कुछ भी नहीं है। इस वीडियो के आखिर तक आप खुद ही बता देंगे कि इन दोनों ही ट्रैक्टरों में कितना अंतर है। तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले इंजन से। तो, तो किसान भाइयों, John Deere 5310 में जॉन डियर का एच सीरीज का उनतीस सौ सीसी का टर्बो चार्ज तीन सिलेंडर वाला इंजन है, जो चौबीस सौ आरपीएम पर चलकर लगभग दो सौ आठ एनएम का टॉर्क देता है। और वहीं 5305 में जॉन डियर का टी सीरीज का उनतीस सौ सीसी का टर्बो चार्ज तीन सिलेंडर वाला इंजन है, जो चौबीस सौ आरपीएम पर चलकर लगभग एक सौ अस्सी से एक सौ नब्बे एनएम का टॉर्क देता है। दोनों ही इंजन अलग अलग सीरीज के हैं, मतलब अलग प्रकार के हैं। इंजन का एचपी समान हो सकता है लेकिन टॉर्क अलग अलग है। मतलब साफ है 5310 का इंजन ज्यादा पावरफुल है 5305 की तुलना में। मतलब आप ये मान सकते हो कि 5305 55 तो नहीं, लेकिन बावन एचपी के लगभग आता है दम के मामले में। अगर आपको बावन या तिरपन एचपी के ट्रैक्टर की जरूरत है तो आप ये ले सकते हो, या फिर पचास पचास डी से थोड़ा बड़ा और 5310 से थोड़ा छोटा ट्रैक्टर चाहते हो तो ये ट्रैक्टर आपके काम का है। डीजल खपत भी 5310 की थोड़ी कम है, क्योंकि वो ताकत भी थोड़ी कम पैदा करता है। ट्रांसमिशन की बात करें तो दोनों ही ट्रैक्टरों में कॉलर शिफ्ट गियरबॉक्स आता है और दोनों में ही बारह गियर मिलते हैं, लेकिन फिर भी दोनों में एक बहुत बड़ा अंतर है। 5310 नो फॉरवर्ड और तीन रिवर्स गियर के साथ आता है, जबकि 5305 आठ फॉरवर्ड और चार रिवर्स गियर के साथ आता है। मतलब 5310 का गियरबॉक्स ज़्यादा बेहतर है क्योंकि उसमें आगे के गियर ज़्यादा मिलते हैं और वो ट्रैक्टर को ज़्यादा धीरे चला सकता है 5305 की तुलना में। और दोनों ही ट्रैक्टर डुअल क्लच के साथ आते हैं और दोनों ही ट्रैक्टरों में एक ही प्रकार की क्लच प्लेट मिलती है, मतलब दोनों के क्लच में कोई विशेष अंतर नहीं है। पीटीओ की बात करें तो 5310 में अड़तालीस पॉइंट आठ एचपी की पीटीओ मिलती है, जबकि 5305 में छियालीस पॉइंट दो एचपी की पीटीओ मिलती है। और दोनों ही ट्रैक्टरों में रिवर्स पीटीओ का ऑप्शन मिल जाता है। मतलब John Deere 5310 की पीटीओ ज़्यादा पावरफुल है 5305 की तुलना में। हाइड्रोलिक की बात करें तो 5310 में दो हज़ार केजी की लिफ्टिंग कैपेसिटी वाली हाइड्रोलिक मिलती है और वहीं 5305 में सिर्फ सोलह सौ केजी की लिफ्टिंग कैपेसिटी वाली। और दोनों ही ट्रैक्टरों में एक ही प्रकार का हाइड्रोलिक सिस्टम मिलता है। मतलब साफ है 5310 की हाइड्रोलिक ज़्यादा पावरफुल है 5305 की तुलना में। ब्रेक की बात करें तो 5310 में वर्ल्ड फेमस अपने आप एडजस्ट होने वाले तेल में डूबे हुए डिस्क ब्रेक दिए हुए हैं, जबकि 5305 में सादे तेल में डूबे हुए डिस्क ब्रेक मिलते हैं। मतलब तिरपन दस के ब्रेक बहुत ज़्यादा बेहतर हैं तिरपन जीरो की तुलना में। टायर की बात करें तो दोनों ही ट्रैक्टरों में एक ही कैपेसिटी वाले टायर दिए गए हैं, लेकिन दोनों का साइज अलग अलग हो सकता है। सीट की बात करें तो दोनों ही ट्रैक्टरों में टू वे एडजस्टेबल सादी सीट मिलती है और दोनों ही ट्रैक्टरों में पाँच साल और पाँच हज़ार घंटे की वारंटी मिलती है। मतलब दोस्तों बेवकूफ़ ना बने, अगर पचपन एचपी के ट्रैक्टर की जरूरत है तो चालीस पचास हज़ार का मुंह ना देखें और तिरपन जीरो पाँच ना खरीदें, क्योंकि ये ट्रैक्टर कहीं से भी पचपन एचपी के लायक तो नहीं है। आप ही बताएं दोस्तों ये किस हिसाब से पचपन एचपी का ट्रैक्टर है। बाकी फाइनल डिसीजन आपका ही रहेगा और आप भी कमेंट करके बताएं कि दोनों में से कौन सा ट्रैक्टर ज़्यादा बेहतर है और क्यों, और दोनों में और क्या अंतर है। और हाँ, मैं लुक्स की और सर्विस की बात इसलिए नहीं करता क्योंकि लुक्स आपकी पसंद पर निर्भर करता है और सर्विस आपके एरिए पर, क्योंकि भारत में कई जगह ऐसी भी है जहाँ से सर्विस कराने के लिए डेढ़ सौ से दो सौ किलोमीटर दूर जाना पड़ता है। इसलिए ट्रैक्टर वही खरीदें जिसकी सर्विस आपके आसपास आसानी से मिल जाए। और वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें Testanddrive.in चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें सबसे पहले वीडियो की नोटिफिकेशन को पाने के लिए। धन्यवाद।